वेल्कम टू इन्फुसिक्स आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा असुस 541 लेप्टप का अन्बोक्सिंग एंड ये भी बाताऊंगा इस लेप्टप में क्या-क्या फिचार्स है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो ये आप देख सकते हैं असुस लेप्टप का ये बाक्स है जो मैंने फ्लिप कार्ट से पार्चेज किया है और ये अमाजन पर भी अवेलेवल है तो यहाँ पर देखिए बाक्स के उपर स्पेसिफिकेशन लिखा हुआ है एंड ये मॉडल नमबर भी लिखा हुआ है एक्स बॉक्स के अंदर ये कुईक स्टार्ट गाइड है और क्या क्या है देखते हैं और भी एक बूक है जिसमें लेप्टप के सारे डिटेल्स लिखा हुआ है तो आप ये देखिए ये है लेप्टप का चार्जर देखिए ये लेप्टप मैंने ओपेन कर लिया तो उपर लिखा हुआ है असुस असुस का लोगो है ये और डिजाइन भी काफी अच्छा है लेकिन ये थोड़ा मोटा है लेप्टप और इसमें प्रिलोडेट विंडोज 10 है तो इसके देखिए ये सारे पॉर्ट है यहां पर फीजाइब पोर्ट है और इस तरफ भी देखिए कि अका पॉर्ट है इस तरफ डिवीटी राइटर है तो आप इसका कीबोर्ड देख सकते है एंड इसका टाच पेड भी कभी अच्छा है स्मूथ है और जो ये लेप्टॉप का की है इसके अंदर गैब है और उपर देखिए ये दोनों स्पिकर है स्पिकर का साउंड क्वालिटी भी कभी अच्छा है इस लेप्टॉप का तो ये पार बटन है तो आप चलिए लेप्टॉप को अन करते है तो आप यहाँ पर देख सकते है असुस का लोगो आ गया है यहाँ पर तो यहाँ पर आप देख सकते हो लेंग्वेज सिलेक्शन का अप्सिन आ गया है तो मैंने यहाँ पर इंग्लिक्स सिलेट कर दिया है नीचे और भी सारे लेंग्वेज है तो आप कांट्री सिलेट करना होगा तो मैंने यहाँ से इंडिया दे दिया उसके बाद language English India उसके बाद टाइम जो इंफिलेट करना होगा उसके बाद next करना है तो मैंने ख़प कर दीया है उसके बाद यह जो ट्रामस और कंधिसन है वो असेट करना होगा आप यहाँ पर देखिए network selection का option आ गया है तो मैंने skip कर दिया तो यहाँ पर option आ गया है देखिए इस computer को कौन यूज़ करगा उसका नाम देना होगा तो नाम देने के बाद next पर click करना है then Cortana setup आ गया है तो मैंने use Cortana पर click कर दिया तो यहाँ पर register your product का option आ गया है तो मैंने next कर दिया ये लगभग हो गया है थोड़ा बाकी है आप मैं आपको laptop का specification बाता देता हूँ इस laptop पे 4GB RAM है जिसको आप 12GB तक expand कर सकते हो इसका hard drive है 1 TV एंड इसमें जो processor है वो है Intel का processor Intel i3 processor 6 generation जिसका clock speed है 2 GHz इस laptop का skin size है 15.6 inch एंड इस laptop का weight है 2 kg यहाँ पे late start आ गया है मतलब अब यह on हो रहा है देखिए आप सेटिंग पे जाके चेक कर सकते हो laptop की specification एंड इसमें जो Windows version load है वो भी आप चेक कर सकते हो वीडियो को देखने के लिए धन्नवाद इस तरह का और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारी चैनल Infosix को सब्सक्रेब कीजिए एंड इस वीडियो को जोरूर लाइक एंड शेयर कीजिए